नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jardhari classes में। दोस्तों आज पाँच दिसंबर दो हज़ार तेईस को उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग U K triple S C की तरफ से एक विज्ञापन जारी किया गया है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्या है विज्ञापन। तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा समूह गा के अंतर्गत विभिन्न विभागों के इंटरमीडिएट स्तरीय अर्हता के रिक्त पदों पर चयन हेतु विज्ञापन जारी किया गया है। विज्ञापन प्रकाशन की तिथि है पाँच दिसंबर दो हज़ार तेईस। ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभ तिथि है ग्यारह दिसंबर से और ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि है इकतीस दिसंबर। तो ग्यारह दिसंबर से आप इकतीस दिसंबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। संशोधन की जो तिथि है चार जनवरी से आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस तक और लिखित परीक्षा की अनुमानित तिथि है इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस। इकतीस जनवरी को ये परीक्षा हो सकती है। तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा समूह ग के अंतर्गत परिवहन आयुक्त संगठन में परिवहन आरक्षी, तो परिवहन आरक्षी के एक सौ अठारह रिक्त पदों पर, कार्यालय आबकारी आयुक्त में आबकारी सिपाही के सौ रिक्त पद पर और कार्यालय आबकारी आयुक्त में उप आबकारी निरीक्षक के चौदह रिक्त पद, गोविंद वल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय पंतनगर में हॉस्टल मैनेजर ग्रेड थ्री के दो रिक्त पदों पर और महिला कल्याण विभाग में गृह माता हाउस कीपर के दो रिक्त पदों पर, अर्थात कुल दो सौ छत्तीस रिक्त पदों पर सीधी भर्ती द्वारा चयन हेतु तो ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं यूके ट्रिपल एस सी की तरफ से। और आप इस वेबसाइट के जरिए इकतीस बारह दो हजार तेईस तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब देखते हैं पदों की डिटेल। तो पदनाम है परिवहन आरक्षी। तो रिक्त पदों की जो कुल संख्या है, कुल पद है एक सौ अठारह पदों पर रिक्तियां आ रखी है इसमें। और आप इसमें देख सकते हैं वेतनमान है इक्कीस हजार सात सौ से उनसठ हजार एक सौ, लेवल थ्री का है। आयु सीमा अठारह से तीस वर्ष इसमें मांगी गई है। शैक्षिक अर्हता है जो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता है माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश अथवा उत्तराखंड शिक्षा एवं परीक्षा परिषद की इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त हुई अन्य परीक्षा उत्तीर्ण होना, तो इंटरमीडिएट यहाँ पर मांगी गई है। अधिमान्य अर्हता क्या है, इसमें प्रादेशिक सेना में दो वर्ष की न्यूनतम अवधि तक सेवा की हो या राष्ट्रीय कैडेट कोर का बी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो, तो ये अधिमान्य अर्हता है। शारीरिक अर्हताएं भी इसमें है। ऊंचाई की बात करें तो सामान्य अनुसूचित जाति पिछड़ी जाति के अभ्यर्थियों के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर और महिला अभ्यर्थियों के लिए मानी गई है एक सौ पचपन सेंटीमीटर की हाइट। पुरुष अभ्यर्थियों के लिए सीना बिना फुलाए अठहत्तर सेंटीमीटर और फुलाने पर तिरासी सेंटीमीटर यहाँ पर मांगा गया है, पांच सेंटीमीटर का यहाँ पर फुलाव मांगा गया है। शारीरिक दक्षता की बात करें तो पुरुष और महिला अभ्यर्थियों के लिए दौड़ में क्या है, तो पुरुषों के लिए पंद्रह सौ मीटर की दौड़ है छह मिनट में और महिलाओं के लिए चार सौ मीटर की दौड़ मांगी गई है एक मिनट पैंतीस सेकंड में।
पुरुष अभ्यर्थियों के लिए चिनअप और महिला अभ्यर्थियों के लिए रस्सी कूद मांगी गई है। तो पुरुषों के लिए छह बार चिनअप और महिलाओं के लिए एक मिनट में पचपन बार रस्सी कूद इसमें मांगा गया है। दूसरा पद नाम है आबकारी सिपाही है। इसमें कुल पद है सौ पद और इसमें वेतनमान है इक्कीस हजार सात सौ से उनसठ हजार एक सौ, लेवल वही है। आयु सीमा अठारह से इसमें पैंतीस वर्ष मानी गई है, तो अठारह से पैंतीस वर्ष में मानी गई है। इसमें अनिवार्य जो शैक्षिक अर्हता है इसमें इंटरमीडिएट परीक्षा और उसके समकक्ष, तो इंटरमीडिएट इसमें मानी गई है और अधिमान्य भी सेम वही है। अगर बात करें शारीरिक दक्षता की, शारीरिक मापदंड की, तो सीने की माप पुरुष अभ्यर्थियों हेतु मानी गई है अठहत्तर दशमलव आठ सेंटीमीटर बिना फुलाए और फुलाने पर तिरासी दशमलव आठ सेंटीमीटर। और अगर पर्वतीय क्षेत्र अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए छिहत्तर दशमलव तीन सेंटीमीटर और इक्यासी दशमलव तीन सेंटीमीटर मानी गई है फुलाने पर। ऊंचाई की बात करें तो पर्वतीय क्षेत्र को छोड़कर सामान्य पिछड़ी तथा अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए एक सौ सड़सठ दशमलव छह सेंटीमीटर मानी गई है। पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए पाँच सेंटीमीटर की इसमें छूट दी गई है और उत्तराखंड के अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर मांगा गया है। महिलाओं के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर, पर्वतीय के लिए एक सौ सैंतालीस और अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ सैंतालीस सेम ही है। शारीरिक वजन केवल महिलाओं महिला अभ्यर्थियों के लिए दिया गया है, पैंतालीस किलोग्राम न्यूनतम वजन होना चाहिए, शारीरिक वजन इसमें मांगा गया है। अनिवार्य शारीरिक परीक्षण दिया गया है। पुरुष अभ्यर्थियों के लिए दौड़ जो है कुल है चार पॉइंट आठ किलोमीटर, समय दिया गया है तीस मिनट में अगर होगा तो बारह अंक प्रदान किया जाएगा, सत्ताईस मिनट में पंद्रह अंक, चौबीस मिनट में अठारह अंक और इक्कीस मिनट में बीस अंक इसमें प्रदान किए जाएंगे। महिला अभ्यर्थियों के लिए दो सौ मीटर की दौड़ दी गई है, बावन सेकंड में बारह अंक दिए जाएंगे, पचास सेकंड में, इस तरह से अलग अलग सेकंड में अलग अलग अंक दिए जाएंगे। लंबी कूद की बात करें तो इसमें फीट में है पंद्रह फीट, सत्रह फीट, अठारह फीट और प्रदान किए जाने वाले अंक आपको सामने दिखाई दे रहे हैं। पंद्रह फीट में बारह अंक, सत्रह फीट में सोलह और अठारह फीट में बीस अंक। लंबी कूद में महिलाओं की बात करें तो आठ फीट में बारह अंक दिए गए हैं, नौ पॉइंट पाँच फीट में सोलह अंक और दस फीट में यहाँ पर बीस अंक दिए गए हैं। क्रिकेट बॉल थ्रो की बात करें तो पुरुष अभ्यर्थियों के लिए इकसठ मीटर में बारह अंक दिए जाएंगे, तिरसठ मीटर थ्रो में सोलह अंक और पैंसठ मीटर थ्रो में बीस अंक प्रदान किए जाएंगे। महिला अभ्यर्थियों के लिए बारह मीटर थ्रो में बारह अंक प्रदान किए जाएंगे, तेरह मीटर थ्रो में सोलह अंक और चौदह मीटर थ्रो में बीस अंक प्रदान किए जाएंगे क्रिकेट बॉल थ्रो में। तीसरा पदनाम है उप आबकारी निरीक्षक, इसमें कुल चौदह पद दिए गए हैं और वेतनमान है उनतीस हजार दो सौ से बयानबे हजार तीन सौ, लेवल फाइव ग्रेड पे है। आयु सीमा है इक्कीस वर्ष से बयालीस वर्ष और जो शैक्षिक अर्हता है इसमें माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तराखंड की इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा उसकी समकक्ष, तो इंटरमीडिएट ही दिया गया है और अधिमानी अर्हता भी सेम है।
इसमें अनिवार्य शारीरिक अर्हताएं हैं, ऊंचाई है सामान्य वर्ग के लिए एक सौ सड़सठ दशमलव साठ सेंटीमीटर और महिला अभ्यर्थियों के लिए एक सौ बावन, अनुसूचित जाति के लिए एक सौ साठ और महिलाओं के लिए एक सौ सैंतालीस, पर्वतीय क्षेत्र के लिए पुरुष अभ्यर्थियों के लिए एक सौ बासठ दशमलव छह जीरो छह और महिला के लिए एक सौ सैंतालीस। सीने की माप केवल पुरुष अभ्यर्थियों के लिए अनुसूचित जाति एवं पर्वतीय क्षेत्र के लिए छिहत्तर दशमलव तीन सेंटीमीटर बिना फुलाए और इक्यासी दशमलव तीन सेंटीमीटर फुलाने पर। सामान्य अन्य अभ्यर्थियों के लिए है अठहत्तर दशमलव आठ सेंटीमीटर और फुलाने पर है तिरासी दशमलव आठ सेंटीमीटर। न्यूनतम पाँच सेंटीमीटर का फुलाव है। शारीरिक वजन महिलाओं के लिए पैंतालीस किलोग्राम न्यूनतम। चौथा जो पदनाम है हॉस्टल मैनेजर ग्रेड थ्री, कुल पद यहाँ पर दो दिए गए हैं। वेतनमान इक्कीस हजार सात सौ से उनसठ हजार एक सौ, आयु सीमा अठारह से बयालीस वर्ष इसमें दिया गया है। अनिवार्य जो अर्हता इसमें इंटरमीडिएट के साथ एक वर्ष का छात्रावास रखरखाव का कार्य अनुभव या मैस के लेखा के रखरखाव का इसमें अनुभव मांगा गया है और वांछनीय कैटरिंग में डिप्लोमा या प्रमाण पत्र इसमें अनिवार्य अर्हता है। पदनाम गृहमाता हाउस कीपर महिला है ये और इसमें दो रिक्त पदों की संख्या है। वेतनमान है पच्चीस हजार पाँच सौ से इक्यासी हजार एक सौ, आयु सीमा है इक्कीस से बयालीस वर्ष और जो अनिवार्य अर्हता है इसमें है इंटरमीडिएट है और किसी सरकारी संगठन या किसी प्रतिष्ठित नर्सिंग होम में हाउस कीपर के रूप में दो वर्ष का कार्य करने का अनुभव इसमें मांगा गया है। लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम की बात करें तो इन पदों पर चयन है तो सौ अंकों की वस्तुनिष्ठ प्रकार की बहुविकल्पीय दो घंटे की एक प्रतियोगिता परीक्षा की जाएगी, जिसमें पद की शैक्षिक अर्हता से संबंधित प्रश्न होंगे। लिखित प्रतियोगी परीक्षा में सामान्य ओ बी सी श्रेणी के अभ्यर्थियों को पैंतालीस प्रतिशत तथा अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जनजाति श्रेणी के अभ्यर्थियों को पैंतीस प्रतिशत न्यूनतम अर्हक अंक लाना अनिवार्य होगा, अन्यथा वे लिखित परीक्षा में अनर्ह माने जाएंगे। तो न्यूनतम जो क्वालिफिकेशन है वो इस तरीके से आपको दी गई है। आयु सीमा की बात करें तो आयु सीमा की गणना की जाएगी एक जुलाई दो हज़ार तेईस से। जो न्यूनतम आय है वो हमने ऊपर आपको बता दी गई है कि अलग अलग पदों पे अलग अलग दी गई है। शुल्क की शुल्क की बात करें तो अनारक्षित उत्तराखंड अन्य पिछड़ा वर्ग जनरल ओ बी सी के लिए है तीन सौ रुपये शुल्क है। अनुसूचित उत्तराखंड अनुसूचित जाति एस सी और उत्तराखंड अनुसूचित जनजाति एस टी आर्थिक रूप से कमजोर ई डब्ल्यू एस के लिए है एक सौ पचास, उत्तराखंड के दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए एक सौ पचास रुपये और अनाथ के लिए यहाँ पर क्या है निःशुल्क है ये।
अब बात करें यहाँ पर सिलेबस जो आपको दिया गया है, तो भाग एक में है बीस अंकों का इंटर स्तरीय सामान्य प्रश्न पत्र परीक्षा हेतु पाठ्यक्रम जो दिया गया है। विषय है सामान्य हिंदी, भाषा और साहित्य आएगा बीस अंकों का, तो बीस नंबर का यहाँ पर सामान्य हिंदी दिया गया है। तो ये आपको यहाँ पर सिलेबस देखने को मिल जाएगा और हम अपनी वेबसाइट में भी इसको अपडेट कर देंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। और जो ये सिलेबस है, सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके हमने यूट्यूब में ऑलरेडी प्लेलिस्ट बना चुके हैं, तो वहां से आप अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। हमने सिलेबस के अकॉर्डिंग वहां पर क्या है ऑलरेडी क्लासेस दी गई है हिंदी की, उत्तराखंड की और जनरल स्टडी की। सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन जो भाग दो का है, मानसिक योग्यता एवं तर्क शक्ति, ये चालीस अंकों का है। इसमें आप देख सकते हैं रीजनिंग है, इतिहास है, भारत और विश्व का इतिहास है, इसमें ये चीजें आएंगी, भूगोल है भारत एवं विश्व की, और राजनीति विज्ञान है। ये सभी चीजें हमने ऑलरेडी आपको पढ़ा रखी है। साथ ही अगर आपको इसके नोट्स चाहिए तो आप JARDHARI classes dot in की वेबसाइट में जा सकते हैं, वहां से आपको इसके नोट्स भी देखने को मिल जाएंगे, वहां से आप इनके नोट्स भी ले सकते हैं। ये सारी चीजें सिलेबस है, अर्थशास्त्र दिया गया है, समसामयिक घटना है, और भाग थ्री में उत्तराखंड से संबंधित विविध जानकारी चालीस अंक का उत्तराखंड है। तो टोटल यहाँ पर सौ अंक का है, चालीस अंक का उत्तराखंड है, चालीस का जी एस और रीजनिंग है और बीस नंबर की हिंदी दी, दी गई है। तो दोस्तों ये हो गई आज की वीडियो। इसकी डिटेल हम आपको वेबसाइट में दे देंगे या आप टेलीग्राम में ज्वाइन कीजिए, वहां पर इसकी पी डी एफ आपको प्रदान की जाएगी। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।